हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Om Vet Care में।
आज मैं आपको बताऊंगा गाय में होने वाली जेर की परेशानी के बारे में। यानी पशु है वो आसानी से ब्याह जाता है और ब्याने के बाद में उसमें क्या होता है, उसमें जो जेर है वो समय पे नहीं गिरती है या पूरी जेर है वो नहीं गिरती है। तो इसके लिए आप क्या करें ऐसा कि जो पशु की जेर है वो आसानी से गिर जाए और पूरी जेर है वो गिर जाए और उसमें आपको पशु चिकित्सक की भी जरूरत ना पड़े ताकि वो उससे हाथ से निकाले, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो बच्चेदानी में जो इन्फेक्शन है वो बढ़ने की संभावना ज़्यादा रहती है। क्योंकि एक अच्छा पशुपालक है वो यही चाहता है कि जो उसका पशु है वो सही समय पर हीट में आए, वो समय पर गाभिन ठहरे और आसानी से वो ब्याह जाए और साथ में वो निरंतर उसको प्रोडक्शन देता रहे। तो बीच में एक ऐसी कौन सी कड़ी है जिसके मिस होने के कारण पशुपालक को उसको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। तो ये कड़ी यही है कि उसके पशु की जो जेर है वो समय पर नहीं गिरती है तो उसके बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो जाता है और इन्फेक्शन होने से क्या होता है, वो सही समय पे गाभिन नहीं ठहरेगी और आसानी से वो हीट में भी नहीं आती है। तो इसके लिए आपको ऐसा क्या तरीका अपनाए ताकि अपने पशु की जो जेर है वो घर पे ही आसानी से घरेलू जो इलाज है उसके द्वारा ही आसानी से गिर जाए। तो सबसे पहले तो मतलब आपका कोई भी पशु हो, चाहे वो नॉर्मल ब्याह हो, उसको जेर की दिक्कत भी नहीं होती है, उसको भी आप क्या करना है, वो जैसे ही ब्याता है, ब्याने के तुरंत बाद में आप उसको क्या करना है, गुड़ और अजवाइन ये दोनों उसको घोल कर पिलानी है ताकि उसकी जो जेर है वो आसानी से गिर जाए। और यह करने के बाद में आपके पशुओं में आधा एक घंटे के बाद में उसमें जेर है वो चालू हो जाती है। तो आपको क्या करना है, उस जेर के 200 से 250 ग्राम का वजन उस जेर को बांध देना है ताकि उसके जितने भी कोटिलिडन्स थे वो यूट्रस के बच्चेदानी से चिपक रखे थे वो धीरे धीरे टूटते टूटते बाहर आ जाएंगे। तो ये था सफल और आसान तरीका जिन पशुओं में कोई दिक्कत नहीं होती है, उससे क्या जेर है वो जल्दी गिर जाएगी। लेकिन जिन पशुओं में मतलब आपने 1 से 1.5 घंटे तक वेट कर लिया और उनमें जेर है वो गिरना चालू ही नहीं है, स्टार्ट ही नहीं हुए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक अभी विशेष प्रकार का काढ़ा बताऊंगा आपको मैं, वो आपको अपने पशुओं को बनाकर देना है। तो इससे पहले आप जैसे ही काढ़ा तैयार करो, इससे पहले आपको क्या करना है, जो कपास का पेड़ आता है उसकी जड़ लेनी है और पशु को खिलानी है। यदि जिन पशुओं में आपने 1 से 1.5 घंटे तक वेट कर लिया और उनमें जेर जो गिरना वो शुरू नहीं हुई है, जो जर है वो चालू ही नहीं हुई है गिरना, तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक विशेष प्रकार का काढ़ा बनाना है। और काढ़ा बनाने से पहले आपको क्या करना है, जो कपास का पेड़ आता है उसकी जड़ें लेनी है और पशु को खिलानी है। तब तक आपको क्या करना है, वो पशु जड़ खाता है तब तक आपको काढ़ा बना लेना है। काढ़े के लिए आपको क्या करना है, 250 ग्राम सौंठ लेनी है, 50 ग्राम अजवाइन लेनी है और 50 ग्राम हल्दी लेनी है। इन तीनों को क्या करना है, अच्छी तरह से पीस लेना है। पीसना यानी उनको चूरा बना लेना है। फिर इनको 1.5 से 2 लीटर पानी में उबालना है। उबालने के बाद जब पानी एक तिहाई बच जाता है, आधे से थोड़ा ज़्यादा, तब आपको क्या करना है, उसमें 250 ग्राम गुड़ मिला देना है। गुड़ मिलाकर उनको क्या करना है, थोड़ा सा ठंडा करना है, यानी गुनगुना पानी, जब वो काढ़ा गुनगुना हो जाता है तब अपने पशु को उसको पिलाना है। और ये प्रक्रिया करने के बाद में आपके पशु में आपको क्या करना है, वेट करना है 10 से 12 घंटे तक। जिन गायों में मतलब प्रोलैप्स की दिक्कत है, शरीर आने की, फूल देखने की जो दिक्कत है, तो उसके लिए आपको क्या करनी है, मैंने जो अभी खुराक बताई है उसको तो आधा कर देना है। साथ ही में जो सूंठ, अजवाइन और हल्दी थी उनको अपन ने बॉईल किया था, गर्म किया था, उबाला था, उनको उबालना नहीं है, उनको ठंडे में ही घोल बनाना है और ठंडे पानी के साथ में ही उसको पिलाना है। इससे क्या उनको प्रोलैप्स की दिक्कत भी नहीं होगी। और आपने मतलब ये पिलाकर, ये तरीका अपनाकर 10 से 12 घंटे तक वेट करना है और फिर भी आपके पशु की जो जेर नहीं गिर रही है तो 12 घंटे के बाद में ही आपको जो पशु चिकित्सक हैं उससे आपको सलाह लेनी है और बाद में उन्हीं से उनको जेर है वो निकलवानी है। लेकिन इससे पहले आपको क्या करना है, वो जल्दबाजी है वो हाथ से जेर निकलवाने की वो बिल्कुल ही नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स, ये था गायों की जेर गिराने का सबसे आसान और सफल तरीका। और जो भैंस है उनकी जेर गिराने का वीडियो भी मैं आपके लिए अलग से लेके आऊँगा। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही मेरे चैनल में नए हो तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।